Welcome to my YouTube channel. Let's start.
Hello दोस्तों, आप सभी को हमारे YouTube channel concept with S K Verma में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे चाल, समय और दूरी, तो यह पार्ट टू है और आप लोग के सामने जो है हम पार्ट वन बना चुके हैं वीडियो और यह जो है पार्ट टू है। पार्ट वन में जो है आप लोगों को चाल, समय और दूरी से संबंधित विभिन्न प्रकार के कॉन्सेप्ट बताए थे, लेकिन आज का वीडियो में आप लोगों को हम बताएंगे रेलगाड़ी से संबंधित। रेलगाड़ी अर्थात Train, Train से संबंधित क्वेश्चन जो है किस प्रकार आता है, उसका जो है कॉन्सेप्ट क्या है, उसको जो है आज हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग लेते हैं यहाँ पे कि यदि कोई रेलगाड़ी यदि रेलगाड़ी किसी व्यक्ति, खंभा खंभा को पार करता है, को पार करे तो जैसे हम देखें यहाँ कि यदि कोई रेलगाड़ी है किसी व्यक्ति को या खंभा को अगर पार करता है तो पार करने में समय कितना लगेगा। जैसे मान लेते हैं यह रेलगाड़ी है और इस रेलगाड़ी की लंबाई एल मीटर है, यहां से यहां तक एल है। यहां पे एक आदमी है बेचारा, इधर जो है चल रहा है, इस तरह से इस तरह से चल रहा है और इस व्यक्ति की लंबाई कुछ है, लेकिन रेलगाड़ी की अपेक्षा इसका लंबाई बहुत ही कम है, तो इसलिए इसको हम लंबाई को हम लोग नहीं यहाँ पे काउंट करते हैं। तो हम यहाँ देखें कि यह व्यक्ति जो है यहाँ पे खड़ा है, चल नहीं रहा है, यहाँ पे खड़ा है। चाहे किसी भी प्रकार का अगर खंभा यहाँ पे रहे, पोल रहे, खंभा रहे, ये सब रहे, तो यह रेलगाड़ी जो है इधर एस स्पीड से इधर की ओर आ रही है, तो इस व्यक्ति को, इस खंभा को पार करने में समय जो है यह रेलगाड़ी कितना लेगी। देखिए जब इसको पार करेगी तो रेलगाड़ी कहाँ आ जाएगी, इधर।
और यहां पर ही आ गई। तो देखिए अगर ई वाला पॉइंट की बात करें तो ई वाला पॉइंट अब यहां आ चुकी है। हम कहें कि इस व्यक्ति को पार करने में Train जो है अपना खुद की लंबाई को केवल पार कर रहा है, अर्थात यहां से यहां पॉइंट आ रहा है, अगर यहां वाला पॉइंट देखें तो वह बिंदु यहां आ रहा है, मतलब जितना खुद Train है, जितना लंबा है, वही जो है पार कर रही है। अर्थात हम अगर डिस्टेंस देखें तो पूरा लंबाई Train के लंबाई के बराबर होगा, लेकिन आदमी की लंबाई कितना है उसको हम लोग काउंट नहीं करेंगे, क्योंकि Train की अपेक्षा आदमी बहुत ही कम लंबाई का है। तो इसीलिए हम यहाँ पे अगर टाइम निकाले तो एल बटा एस, एल क्या है दूरी, और दूरी बटा चाल बराबर टाइम। लेकिन यहाँ पे देखिए टाइम जो भी हम निकालेंगे यह जो है हमेशा सेकंड में रहेगा, क्योंकि यहाँ पे जब गाड़ी के लंबाई देख रहे हैं तब किलोमीटर में दो किलोमीटर पांच किलोमीटर ऐसा नहीं होगा, और ऐसा भी संभव नहीं है कि एक व्यक्ति को पार करने में Train जो है एक एक घंटा का समय ले, एक एक दिन का समय ले, ऐसा संभव नहीं है। पार करेगा तो कुछ सेकंड में, कुछ मिनट तक पार कर सकती है, घंटों घंटों का समय जो है नहीं लेती है। अर्थात यहाँ हम देख सकते हैं कि जो लंबाई होगा यह मीटर में दिया रहेगा और समय सेकंड में रहेगा। तो टाइम जो निकलेगा, सॉरी यहाँ पे जो स्पीड रहेगा मीटर प्रति सेकंड में रहेगा, तो समय क्या चीज में निकलेगा, सेकंड में निकल जाएगा। तो अगर यहाँ पे स्पीड यदि किलोमीटर प्रति घंटा में हो तो उसको हम सबसे पहले मीटर प्रति सेकंड में बदलेंगे। अब इसका भी जो है कॉन्सेप्ट आप लोगों को बता देते हैं कि किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलते हैं कैसे। तो देखिए अगर हम देखें इसको हम लेते हैं एक किलोमीटर प्रति घंटा, तो एक किलोमीटर प्रति घंटा को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, एक किलोमीटर बटा एक घंटा। तो एक किलोमीटर में कितना मीटर, क्योंकि मीटर में बदलना है तो एक एक हजार मीटर होता है, और एक घंटा में कितना सेकेंड होता है तो हम लोग कहेंगे छत्तीस सौ सेकेंड होता है। अगर दो जीरो से दो जीरो काट दें, पांच दूनी दस, अठारह दूनी छत्तीस, तो यहां निकल गया पांच बटे अठारह मीटर पर सेकेंड। तो यहां हम लोग देखें कि यदि एक किलोमीटर प्रति घंटा होगा तो पांच बटे अठारह मीटर प्रति सेकंड होगा। इसी प्रकार से हम कहें कि अगर पांच किलोमीटर प्रति घंटा हो तब, तो हम कहेंगे कि पांच बटे अठारह गुना पांच कर देंगे, उतना मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। अर्थात यहां से कॉन्सेप्ट क्या सीखे कि यदि किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलना हो तो हम पांच बटे अठारह से गुना कर देते हैं तो वह बदल जाएगा मीटर प्रति सेकंड में।
और यदि इसका जस्ट उल्टा अगर देखें तो इसका उल्टा देखते हैं, जैसे अगर मीटर प्रति सेकंड को मीटर प्रति सेकंड को अगर हम बदलना चाहें किलोमीटर प्रति घंटा में, मीटर प्रति सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में, तो इसमें अठारह बटे पांच से गुना कर देंगे तो हो जाएगा किलोमीटर प्रति घंटा में बदल जाएगा। तो ये दो गो जो है पॉइंट आप लोग याद कर ले रहिएगा। तो आप देखते हैं यहां से थोड़ा सा इसको शॉर्ट में जो है कैसे बोलेंगे। हम इधर किलोमीटर लिखते हैं और इधर किलोमीटर प्रति घंटा और इधर मीटर प्रति सेकंड। तो देखिए पांच बटे अठारह में से बारह कौन है तो कहेंगे अठारह, और किलोमीटर प्रति घंटा मीटर प्रति सेकंड में बारह कौन, तो हम लोग कहेंगे कि किलोमीटर प्रति घंटा। तो अगर अठारह किलोमीटर प्रति घंटा हो तब मीटर प्रति सेकंड में पांच मीटर प्रति सेकंड हो जाएगा। अर्थात हम कह सकते हैं कि किलोमीटर प्रति घंटा अठारह के गुणज रहेगा तब मीटर प्रति सेकंड पांच के गुणज रहेगा। मतलब यहां हम दे दें छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा तो ये होगा पांच दूनी दस मीटर प्रति सेकंड। इसको हम यदि कहें कि किलोमीटर में किलोमीटर जो है किलोमीटर प्रति घंटा और इधर मीटर प्रति सेकंड, अगर किलोमीटर यहां पे हम दे दिए बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा तो हम कहेंगे कि अठारह के कै गुना है तो अठारह छक बहत्तर छह गुना, तो इसमें भी कहेंगे पांच के कै गुना होना चाहिए पांच छक तीस, अर्थात यहाँ तीस मीटर प्रति सेकंड होगा। यहां हम लोग देखें कि किलोमीटर अठारह के गुणज होता है, मीटर प्रति सेकंड पांच के गुणज होता है, और जितना भी दिया रहे तो देखेंगे अठारह से वह कितना गुना है उतना ही मीटर प्रति सेकंड में कर देंगे कि पांच के उतना गुना होगा, तो वह मीटर प्रति सेकंड में बदल जाएगा। तो फिर उसके बाद हम लोग देखें यह जो है कॉन्सेप्ट बहुत ही अच्छा है, इसको बदलने के लिए जो है आप लोग को काम देगा। तो यहाँ पे आप लोग समझ चुके हैं कि यदि रेलगाड़ी किसी व्यक्ति खंभा को पार करे तो उसको पार करने में जो समय लगेगा एल बटा एस लगेगा, मतलब रेलगाड़ी की लंबाई और उसका स्पीड, तो वो होगा टाइम। और ध्यान यहाँ पे देना है कि रेलगाड़ी यहाँ के लंबाई मीटर में रहेगा और सम, और स्पीड मीटर प्रति सेकंड में, तब जो है समय यहाँ निकलेगा सेकंड में, क्योंकि रेलगाड़ी जो है एक खंभा को एक व्यक्ति को पार करने में कोई घंटों घंटों का समय नहीं लेती है, मिनट में या सेकंड में जो है उसको पार करती है। अब दूसरा देखते हैं यहाँ पे कि यदि रेलगाड़ी यदि रेलगाड़ी रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म प्लेटफॉर्म या सुरंग को पार करे पार करे तो, यानी कि यदि रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म चाहे तो कोई लंबी सुरंग को पार करे तो उसमें पार करने में समय इसको कितना लगेगा। तो देखिए ये जो है हमारा Train है, रेलगाड़ी है, और इसका लंबाई यहाँ पे मान लेते हैं एल वन मीटर है। यहाँ पे एक देख रहे हैं प्लेटफॉर्म, तो इस प्लेटफॉर्म का भी कुछ लंबाई होगा और इसको हम मान लेते हैं एल टू मीटर। तो यह Train एस स्पीड से चल रहा है इधर की ओर, इसका तो स्पीड होगा नहीं क्योंकि प्लेटफॉर्म चाहे सुरंग जो है नहीं चलती है, तो इसीलिए इसका स्पीड नहीं होगा, केवल लंबाई होगा। तो ये एस स्पीड से चल रही है, जब इस पे चढ़ेगी और चढ़ के यह इधर की ओर जब आ जाएगी तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि Train जब यहाँ आ गई तो ये वाला बिंदु जो है अब कहाँ आ गया, यहाँ आ गया। हम कहेंगे टोटल यह कितना चली, तो कहेंगे खुद का लंबाई भी चली और यह प्लेटफॉर्म के लंबाई भी चली, यानी कि टोटल अगर डिस्टेंस कहें तो एल वन और एल टू के योगफल के बराबर इतना चल गई है। यानी कि अगर इस भी बिंदु के अगर बात करें यहाँ वाला, तो यहाँ वाला बिंदु यहाँ है, यानी टोटल अगर डिस्टेंस देखें तो ई वाला प्लस ई वाला, कहीं से भी अगर बिंदु हम देखेंगे बीचे से देखेंगे तो बीचे में यहाँ, मतलब टोटल लंबाई इतना, यानी कि ई वाला आधा ई वाला आधा, तो पूरा टोटल Train के लंबाई और पूरा प्लेटफॉर्म की लंबाई। तो यहाँ पे जो टाइम होगा L one plus L two बटा एस, और यही जो है हमारा टाइम निकल जाएगा यदि रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म सुरंग ये सबको पार करे तब। तो यहां से इसको जो है आप लोग लिख लीजिएगा कि t बराबर L one plus L two by S. फिर तीसरा देखते हैं कि यदि कोई रेलगाड़ी यदि कोई रेलगाड़ी कोई रेलगाड़ी किसी चलते व्यक्ति को पार करे, चलते व्यक्ति को पार करे तो चलते व्यक्ति को पार करे तो क्या होगा। तो यहां पे देखिए, अगर मान लेते हैं यह Train है और इस Train की लंबाई एल मान लेते हैं और यह एस वन स्पीड से आगे की ओर चल रही है, लेकिन एक व्यक्ति भी आगे आगे इस तरह से वह चल रहा है, आगे की ओर यह दौड़े चले जा रहा है, इस तरह से आगे की ओर बढ़ते जा रहा है। तो यहां पे देख सकते हैं यह जब व्यक्ति S one S two speed से अगर चल रहा है तो इसको पार करने में Train कितना समय लेगी। तो Train जब इसको पार करेगी तो यहां पे आ जाएगी और यहां आते ही इसको हम देखें कि ये Train का ये वाला जो बिंदु है यहां पर ही आ जा रही है, इसका मतलब पार कर रही है, खुद की लंबाई पार कर रही है, लेकिन स्पीड में क्या हो रहा है, तो स्पीड ये एस वन स्पीड से चल रहा है, तो हम मानेंगे कि जहां स्पीड जो है वह एस वन ज्यादा होगा, एस टू कम होगा। जब एस वन Train की लंब अगर स्पीड ज्यादा होगा, आदमी के कम होगा, तभी इसको पार करेगा, नहीं तो पता चले कि आदमी जो है, आदमी के स्पीड ज्यादा है, Train के कम है, तो कभी भी पार नहीं कर सकती है। इसलिए इसको पार करने में Train कितना समय लेगी, तो कहेंगे एल डिस्टेंस तो तय करवे करेगी, और इस व्यक्ति के कोई लंबाई नहीं है Train के सामने, एकदम शून्य है, इसलिए इसका तो लंबाई लेंगे नहीं। और स्पीड क्या होगा, तो स्पीड यहाँ पर रिलेटिव स्पीड होगा। तो आप लोग को पीछे पिछले वीडियो में आप लोग को बता चुके हैं कि रिलेटिव स्पीड अगर दोनों एक ही दिशा में कोई व्यक्ति चल रहा है तब relative speed S one minus S two हो जाता है, यदि एस वन बड़ा हो एस टू से तब, तो हम कहेंगे relative speed S one minus S two. तो ये हो गया हमारा क्या, टाइम का टाइम, यानी कि Train जो है इस व्यक्ति को चलते हुए व्यक्ति को पार करने में जो समय लेगी एल बटा S one minus S two. अब फिर अगला जो है बताते हैं कि यदि रेलगाड़ी कोई चलती हुई Train को, गाड़ी को पार करे, यानी कि यदि कोई रेलगाड़ी दूसरे रेलगाड़ी को दूसरे रेलगाड़ी को पार करे, तो जैसे यहां पे देखिए दो कंडीशन हो सकता है, जब दो रेलगाड़ी एक ही दिशा में चल रहा है या तो एक दूसरे के विपरीत दिशा में आ रहा है, मनुष्य वाला भी हो सकता था। तो फिर इसमें देखिए वही चीज जो है हम आप लोग को बता दे रहे हैं कि जब यहाँ से Train अगर देखें कि एल वन लंबाई का है और इधर की ओर एस वन स्पीड से जा रहा है, एक और Train है जिसका स्पीड एस एस टू है, जिसका स्पीड एस टू है और इसका लंबाई एल टू है, तब इसको पार करने में यह Train जो है कितना लेगी समय, तो हम कहेंगे इसका स्पीड स्पीड जो होना चाहिए कि एस वन बड़ा होना चाहिए एस टू से, तो टाइम कितना लेगी, तो टाइम बराबर देखिए, तो जब इसको पार करेगी तो यह Train कहाँ आ जाएगी, यहां पे आ जाएगी, और यहां जब आ जाएगी तो ये भी एल वन, तो टोटल यह डिस्टेंस कितना कवर कर ली, तो इस रेलगाड़ी को भी पार करी और खुद खुद का लंबाई भी पार करी, यानी टोटल अगर डिस्टेंस की बात करें तो L one plus L two हो गया। और स्पीड में देखिए दोनों रेलगाड़ी एक ही दिशा में है, इसलिए स्पीड जो होगा वह ए, दोनों जो है आपस में घट जाएगा। जैसे बताए होंगे कि यदि दोनों रेलगाड़ी एक ही दिशा में अगर चल रही है तो स्पीड क्या होगा, S one minus S two, और इसलिए इसको पार करने में जो समय लगेगा L one plus L two बटा S one minus S two बराबर टी, इतना समय लगेगा। अब इसी में देख लेते हैं कि दूसरा जो है इसमें क्या शर्त हो सकता है कि यदि रेलगाड़ी एक उधर से आ रही है और एक जो है इधर से जा रही है, तो हम लोग चलिए यहाँ पर ही दूसरा कंडीशन अगर देखें तो दूसरा कंडीशन कहता है कि यदि कोई रेलगाड़ी इधर है जिसका लंबाई एल वन है, स्पीड देखें तो एस वन स्पीड है, और दूसरा रेलगाड़ी इधर से जा रही है, इधर से जिसका लंबाई एल टू है और इसका स्पीड अगर देखें तो एस टू स्पीड से इधर की ओर जा रही है। तो देखिए जब ये इधर से और ये इधर से जब आ रही है तो ये Train इसका लंबाई को पार करेगी और खुद का लंबाई भी पार करेगी, और यह Train जो है उसका लंबाई पार करेगी और खुद का भी लंबाई पार कर लेगी। अर्थात हम कहें कि जो टोटल टाइम लगेगा वह कितना लगेगा दोनों Train को एक दूसरे को पार करने में, तो हम लोग कहेंगे ये L one plus L two distance तय करे पड़ेगा, और जो स्पीड होगा वह रिलेटिव स्पीड होगा, अर्थात एस वन और एस टू क्या होगा, जुट जाएगा, क्योंकि एक दूसरे के विपरीत हो तो जुटेगा। पिछले वीडियो में जो है बताया गया है, आप लोग नहीं देखे हैं तो वहां देख लीजिए। तो हम कहेंगे कि S one plus S two अर्थात टोटल टाइम जो लगा L one plus L two by S one plus S two, इतना टाइम लगेगा। अगला देखते हैं कि यदि कोई रेलगाड़ी, अगला कि यदि कोई रेलगाड़ी यदि कोई रेलगाड़ी कोई रेलगाड़ी दूसरे रेलगाड़ी में दूसरे रेलगाड़ी में बैठे व्यक्ति को पार करे, बैठे व्यक्ति को पार करे, तो ये जो है हमारा लास्ट है। और इसमें देखिए कि यदि कोई रेलगाड़ी कोई दूसरे रेलगाड़ी में बैठे व्यक्ति को पार करे तो इसमें भी दो कंडीशन हो सकता है। जैसे अगर इधर देखें हम तो यह रेलगाड़ी है हमारा और इसका लंबाई एल वन है और इसका स्पीड एस वन स्पीड है, और इधर से एक और गाड़ी जा रही है रेलगाड़ी जिसका लंबाई एल टू है और इसका स्पीड अगर देखें तो एस टू स्पीड से आगे की ओर जा रही है, लेकिन यहाँ पे एस वन का एस वन जो है वह ज्यादा है एस टू से, मतलब इसका स्पीड ज्यादा है। तो इस Train में एक व्यक्ति बैठा हुआ है तो इस व्यक्ति को पार करने में Train कितना जो है समय लेगी।
तो यहाँ पे देखिए, इस व्यक्ति को अगर पार करना है तो Train के द्वारा कितना समय लगेगा, तो ये पार जब करेगी तो ये खुद का लंबाई आगे पार करेगी, प्लस यहाँ पे Train की लंबाई जो है पार नहीं करेगी, बल्कि उसको Train को नहीं पार करना है, उस व्यक्ति को पार करना है। तब व्यक्ति की व्यक्ति को जब पार करना है तो इस व्यक्ति को लंबाई तो हम नगण्य मानते हैं, इसलिए इसका लंबाई हम लोग नहीं गिनेंगे। और टाइम कितना लगेगा, एल डिस्टेंस होगा और जो स्पीड होगा एक ही दिशा में है, तो इसीलिए speed S one minus S two होगा और इतना जो है समय लगेगा। दूसरा कंडीशन क्या हो सकता था, अगर यही रेलगाड़ी क्या करे उधर की ओर जाए, यानी कि एस टू स्पीड से उधर की ओर अगर जा रही है इधर की ओर एस टू स्पीड से, और इसमें एक दोनों Train में कोई एक व्यक्ति बैठा हुआ है, इस व्यक्ति को पार करे तो समय कितना लगेगा। तो देखिए जब ये इधर से और ये इधर से जा रही है तो इस व्यक्ति को तो Train के साथ साथ स्पीड भी हो जाएगा और इसका स्पीड है ही, तो लेकिन ये जो व्यक्ति है इसका लंबाई नहीं होगा, अर्थात यहाँ पर इसका Train के हम एल टू लंबाई को नहीं लेंगे, केवल एल वन लंबाई लेंगे। और यहाँ पर ही व्यक्ति बैठा हुआ है इसलिए व्यक्ति की लंबाई शून्य यहाँ पर ही मानेंगे। और जो टाइम लगेगा, डिस्टेंस लगेगा एल वन डिस्टेंस, और जो स्पीड होगा एक दूसरे के विपरीत है इधर की ओर, इसीलिए S one plus S two हो जाएगा और इतना जो है हम लोगों को टाइम लगेगा। और इसमें ध्यान देना है, आखिरी बार बता देते हैं कि जो इस सब पार करने में जो समय लगेगा हमेशा उसका आंसर मिनट और सेकंड में आने वाला है, क्योंकि यहाँ पर ही कोई पार करने में इतना छोटा चीज को घंटों घंटों का समय नहीं लेगी, एकदम मिनटों का या तो सेकंड का समय लेगी। तो इसलिए यहाँ पे रेलगाड़ी सभी प्रश्न जो भी बनेगा उसका जो भी कॉन्सेप्ट theory है वो जो है बता चुके हैं, और हम अगले वीडियो में इससे संबंधित क्वेश्चन जो है लेकर आप लोगों के बीच में आने वाले हैं। तो आप लोग जो है हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तब प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। और यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताइए कि हाँ कैसा लगा हो। यदि इसमें कुछ सुधार करने की आवश्यकता हो तो भी बताइए, हम अगले वीडियो में जो है सुधारने की कोशिश करेंगे। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.